पाठ तेरह, चरित्र। बहुत समय पहले की बात है, पुरानी झील के उस पार पहाड़ी के पीछे एक नगर था। नगर का राजा बहुत ही न्यायप्रिय था। वह अपने राज्य में किसी प्रकार की चोरी डकैती या हेरा फेरी नहीं होने देता था। राजा के दरबार में नौ दरबारी थे, उनमें से एक ब्राह्मण था। ब्राह्मण जीव हिंसा, चोरी, मिथ्या आदि से बहुत दूर रहता था। राजा अन्य दरबारियों की अपेक्षा ब्राह्मण को ही अधिक मान देता था। राजा से सम्मान पाने के कारण अन्य दरबारी, कर्मचारी आदि भी उसका आदर करते थे। एक दिन ब्राह्मण के मन में विचार आया कि राजा मेरी इतनी खातिरदारी और सम्मान क्यों करता है? क्या उसका कारण मेरी जाति है या मेरे कुल के लिए या देश, विद्या और चरित्र के लिए? अच्छा, तो एक दिन इस बात की परीक्षा क्यों न ली जाए? राज दरबार में लेखा जोखा देखने वाला एक कर्मचारी था। वह लेन देन वालों का हिसाब रखता था। ब्राह्मण का वह भी बहुत सम्मान किया करता था। एक दिन ब्राह्मण राजसभा में राजा से भेंट लेकर घर लौट रहा था। उसी समय राज कर्मचारी ने आदमियों को देने के लिए जो रुपया पैसा संभाल कर रखा था, ब्राह्मण आंख बचाकर उसमें से कुछ पैसे लेकर चुपके से चलता बना। कर्मचारी ने यह देखा, क्योंकि वह उसकी खूब भक्ति करता था, अतएव वह उस दिन देखकर भी चुप रहा। ब्राह्मण ने दूसरे दिन फिर रुपए चुराने की सोची। राज कर्मचारी देखते ही जोर जोर से चोर चोर कहकर चिल्लाने लगा। चारों तरफ से लोगों की वहां भीड़ लग गई। लोगों ने ब्राह्मण को पकड़ लिया। वे बोले, वाह पंडित जी, इतने दिनों तक खूब सच्चरित्र और सुशील बनते रहे, अब चलो राजा के पास। ब्राह्मण को पकड़कर वे राजा के पास ले गए और सारी घटना कह सुनाई। राजा यह घटना सुनकर काफी दुखी हुआ। बोला, ब्राह्मण तुम इतने दुष्ट हो। यह कहकर राजा ने कहा, इसे ले जाओ और कठोर से कठोर दंड दो। ब्राह्मण ने कहा, महाराज मैं चोर नहीं हूँ। राजा ने कहा, अगर तुम चोर नहीं हो तो तुमने ऐसा काम क्यों किया? ब्राह्मण ने तब सारी बातें खुलकर कही। महाराज, आप मुझसे बहुत प्रेम करते थे, बड़ा आदर सम्मान करते थे, लोग मेरी भक्ति करते थे। यही देखकर मैंने सोचा कि मेरा इतना मान सम्मान किस लिए है। इसी की परीक्षा करने के लिए महाराज मैंने आपका धन चुराया था।
अब मेरी समझ में आ गया कि मेरा जो भी सम्मान है, सब कुछ मेरे चरित्र के गुण से है। इसके बाद ब्राह्मण राज दरबार को त्याग कर चरित्र निर्माण के लिए संन्यासी होकर तपस्या करने चला गया। इस घटना को देखकर राजमहल में जितने भी लोग थे, उन सभी को यह सीख मिल गई कि व्यक्ति के जीवन में सबसे बड़ा महत्व चरित्र का है। चरित्र ही व्यक्ति की पहचान होती है, इसलिए उसे कभी गिरने नहीं देना चाहिए।